दोस्तों, आज हम पीरियड स्पेशल टू में बात करने जा रहे हैं जो महिलाओं की योनियों, योनि पर छोटी छोटी फुंसियां छोटी छोटी फोड़ियां उगती हैं। दोस्तों, ये फोड़ियां कई बार इतनी भयंकर हो जाती है और महिला को इतनी परेशानी होती है कि वो बेचारी ना उठने की होती है ना बैठने की होती है। ये ऐसी समस्या है दोस्तों, ये ना किसी से कहते बनती है ना छुपाते बनती है। दोस्तों, कई बार ये फोड़ियां फुंसियां इतना भयंकर रूप ले लेती हैं कि इनमें मवाद पड़ जाती है और ये बहुत खुजली उत्पन्न करती है त्वचा पर और सूजन ला देती है। वो स्थिति तो और भी खराब हो जाती है। तो दोस्तों, आज इसी सब्जेक्ट को लेकर ये वीडियो बनाया गया है। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को जानकारी अच्छी लगेगी। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मेरा उन सभी व्यूवर्स को बहुत बहुत दिल से धन्यवाद है जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया, लाइक किया और इस ईगल्स परिवार का हिस्सा बने। दोस्तों, साथ ही साथ मेरा उन सभी व्यूवर्स से निवेदन है जो मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं कि वो मेरे चैनल को प्लीज लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि ये दोस्तों बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है और इसमें बिल्कुल भी आप लोगों का कुछ भी एक्स्ट्रा पैसा लगने वाला नहीं है और जितना आप वीडियो देखते हैं सिर्फ उसी में ही काम हो जाने वाला है दोस्तों। और दूसरी बात यह है कि यूट्यूब मुझे इसका कोई एक रुपया भी नहीं देता है, लेकिन हाँ, आपके सब्सक्राइब करने से, आपके लाइक और शेयर से मुझे बहुत सारा प्रोत्साहन मिलता है दोस्तों, और मुझे प्रेरणा मिलती है ताकि मैं आगे आने वाले वीडियो को बहुत ही ईमानदारी पूर्वक कंटेंट बनाकर आप लोगों के सामने लेकर आऊं। तो दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले इन फोड़ियों फुंसियों जो ये योनि पर उगती हैं, इनके कारण जान लेते हैं कि इनके कारण क्या हैं। दोस्तों, वैसे तो इनका मुख्य कारण जो है वो बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है, लेकिन कई बार दोस्तों ये हार्मोन इम्बैलेंस के भी कारण जो है ये चीजें डेवलप हो जाती हैं। तो दोस्तों, बैक्टीरियल इन्फेक्शन की अगर हम बात करें तो कई बार क्या होता है दोस्तों, जब हम लोग अपनी पर्सनल हाइजीन का ख्याल नहीं रखते हैं, तो जैसे आप जब वॉशरूम जाते हैं और यूरिन पास करते हैं, उस बार कई बार क्या होता है कि धुलाई नहीं करते हैं, तो पानी से धुलना चाहिए और ध्यान रखना चाहिए कि वहां स्थान ज्यादातर सूखा हो। तो दोस्तों, और दूसरा बात यह है कि पीरियड्स के टाइम में हस्बैंड और वाइफ को आपस में मिलना नहीं चाहिए। और कभी इन the case अगर ऐसा हो जाए, यानी कि आपको पीरियड स्टार्ट हो जाए और आपको पता ना चले और आप आपस में मिलन कर लें, उसके बाद दोस्तों कई बार इस कारण भी जो है ये फुंसियां डेवलप हो जाती हैं। दोस्तों, जब भी आप अपने साथी के साथ संयोग करें, मिलन करें, उसके कुछ देर बाद आप जाकर वहां से अच्छी तरह से धुलाई कर लें, क्योंकि अगर आप ये पर्सनल हाइजीन नहीं रखेंगे इस चीज के बारे में, ये स्त्री और पुरुष दोनों के लिए है, तो वहां पर क्या होगा, बैक्टीरियल इन्फेक्शन पकड़ेगा और दोनों के लिए ही वो हानि करेगा। लेडीज के लिए वो ज्यादा हानिकारक हो जाता है। दूसरी बात दोस्तों, कि आपको पीरियड्स के दिनों में ये चीज ध्यान रखनी पड़ेगी कि आपको जो है समय समय पर जो भी आप नैपकिन यूज करते हो, जो भी आप लेते हो, आपको ये ध्यान रखना पड़ेगा कि कौन सा नैपकिन आपको सूट कर रहा है, कौन सा नहीं कर रहा है। कई बार बहुत सी कंपनीज के नैपकिन हैं दोस्तों कि जो सूट नहीं करते हैं त्वचा पर, तो आप उनको ध्यान रखिएगा इस बात को और उनको उठाकर बाहर फेंक दीजिएगा। जो आपको सूट करे वो चीज आप यूज कीजिएगा। तो ये तो रहा दोस्तों कारण इसका। दोस्तों मेन कारण तो इसका बैक्टीरियल इन्फेक्शन ही है। अब दोस्तों आते हैं कि इसको हम कैसे निजात पा सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको कभी ये कंडीशन हो जाए, आपकी योनि पर फुंसियां फोड़ियां निकल आए या कुछ itchin की और भी समस्या हो, तो दोस्तों सबसे सिंपल फंडा है कि आप वहां पर गर्म पानी से, थोड़े तेज गर्म पानी से जितना आप सहन कर सकते हो उस पानी से आप छींटे लगा के आप वहां पर साफ कीजिए, सिंपल गर्म पानी से, क्योंकि वहां के जो बैक्टीरिया हैं वो थोड़े कमजोर होते हैं और वो सिंपल गर्म पानी की धुलाई से ही वो खत्म हो, ज, हो जाते हैं। दूसरा दोस्तों आप वहां पर सफाई करने के लिए आप we wash use कर सकते हो या कुछ भी आप यूज कर सकते हो, नीम का पानी बनाकर भी आप यूज कर सकते हो। दोस्तों सिंपल साबुन और पानी से भी आप वहां की धुलाई कर सकते हो। इसके अलावा दोस्तों आप फिटकरी का पानी यूज कर सकते हो और नीम का तेल आप वहां पर लगा सकते हो उन फोड़ियों और फुंसियों पर। इसके साथ दोस्तों आपको डिटॉल वहां पर यूज नहीं करना है, कोई भी ऐसा लिक्विड जैसे ये आपका डिटॉल हुआ और इसी का एक दूसरा भाई और होता है, वो भी नहीं यूज करना है, क्योंकि ये क्या करते हैं, ये वहां की त्वचा जो है दोस्तों वो बहुत सॉफ्ट होती है और ये उस त्वचा पर जो है वो वहां से जला देते हैं, तो आपको फायदा होने की बजाय और ये नुकसान ही करेगा, तो इससे आपको बचना है। आप एक काम कर सकते हैं, वैसे मैं जल्दी से बताती नहीं हूं लेकिन फिर भी यहाँ मुझे लगता है कि शायद, शायद मुझे शेयर करना चाहिए। दोस्तों यदि आपके घर में बरांडी है या विस्की की विस्की रखी हुई है, तब आप वहां योनि की सफाई बाहर से विस्की से कर सकते हो या विस्की के छींटे आप वहां पर लगा सकते हो, क्योंकि दोस्तों वो क्या होती है, वो अल्कोहल होती है जो कि इन्फेक्शन के एरिया को जो है वो रोकती है, तो आप ये यूज कर सकते हो। अपने अंडरगारमेंट्स जितने भी हैं आप उन्हें धूप में सुखाइएगा और उन पर अच्छी तरीके से प्रेस लगाकर और तब पहनिएगा। वहां पर आप जब भी आप नहाएं, नहाने के बाद थोड़ा तेल वगैरह लगा लें, या जब भी आप अपने साथी से मेटिंग करते हो, जब भी आप मिलन करते हो, तो उसके बाद पर्सनल सफाई करने के बाद जो है वहां पर कुछ भी तेल, चाहे वो गोले का हो चाहे वो सरसों का तेल, आप लगा सकते हो। तो दोस्तों ये आ, कुछ बातें थी जो आ, मैंने आप लोगों के साथ शेयर की फोड़े फुंसियों को लेकर। उम्मीद करती हूं कि आपको मेरी जानकारी अच्छी लगी होगी दोस्तों, और यदि आपको मेरी जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और फिर मिलते हैं दोस्तों अपनी किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, वंदे मातरम, जय हिंद।